सभी भावी अध्यापकों को हमारे इस चैनल पर स्वागत। BSTC first year tenth paper अपन पढ़ने जा रहे हैं, सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी। इसके Unit 4, Unit 4 में अपन पढ़ेंगे पावर पॉइंट, इंटरनेट, मल्टीमीडिया एवं कंप्यूटर का रखरखाव। ये हमारी चौथी यूनिट है। आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। देखिए मित्रों, मुझे आपसे केवल एक लाइक चाहिए, एक आपका कमेंट चाहिए और आप सब एक एक इसको शेयर करें अपने मित्रों तक। बस मुझे यही चाहिए आपको। और मैं आपका अंत लास्ट ये दसवें पार्ट तक, ये जो दसवां जो आपका पेपर चल रहा है वहाँ तक सारे वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। सबसे सरल तकनीकी से आपके लिए मैं वीडियो लेकर आता हूँ और मुझे इसके लिए काफ़ी कुछ मेहनत करनी पड़ रही है, क्योंकि आप लोगों का मुझे मैंने कहा था कि मैं अंत तक आपका साथ दूंगा, इसीलिए आप मेरे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। महत्वपूर्ण प्रश्नों की कड़ी में पहला क्वेश्चन आता है, निम्न का पूरा नाम लिखें। बहुत बार एग्जाम में आया है, आप लोगों को इनको याद रखना है। When, man, लेन और W W W. WAN W A N, इसका पूरा नाम है W W for wide area network, W A N wide area network. MAN metropolitan, metropolitical area network. LAN local area network, local area network. W W W world wide web और वाईफाई वायरलेस फिडेलिटी। दूसरा क्वेश्चन, पावर पॉइंट क्या है वह इसके घटकों के नाम लिखिए। पावर पॉइंट क्या है वह इसके घटकों के नाम। पावर पॉइंट वक्तव्य, कोई भी लेख, कोई भी वार्ता एवं शिक्षा की बेहतरीन प्रस्तुति का एक सॉफ्टवेयर है। पावर पॉइंट क्या है? एक सॉफ्टवेयर है जो कोई भी वक्तव्य, कोई भी लेख, कोई भी वार्ता, कोई भी शिक्षा की बेहतरीन प्रस्तुतिकरण किया जाने के लिए एक सॉफ्टवेयर बनाया गया है, जो स्लाइड्स के माध्यम से भिन्न-भिन्न आकार व प्रकार के साथ कार्यों को प्रस्तुत किया, किया जाता है पावर पॉइंट के अंदर। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में बहुत से, बहुत सी ट्रेनिंग्स होती है, बहुत सी ट्रेनिंग्स पावर पॉइंट project presentation की स्लाइड्स के माध्यम से होती है। तो इसमें स्लाइड्स होती है और ये एक बेहतरीन प्रस्तुति का एक सॉफ्टवेयर है जिससे हम कोई भी लेख, वक्तव्य और वार्ता को बेहतरीन प्रस्तुति दे सकते हैं। घटक, घटक है इसके पावर पॉइंट के रिबन, स्टेटस बार और स्क्रॉल बार।
अब आता है तीसरा क्वेश्चन, वाईफाई तकनीक क्या है, वह इसका क्या उद्देश्य है। वाईफाई का पूरा नाम वायरलेस फिडेलिटी। रेडियो तरंगों पर आधारित तकनीक के माध्यम से बिना तारों के, है ना, ये नोट करो, बिना तारों का नेटवर्क, रेडियो तरंगों पर आधारित तकनीक के माध्यम से बिना तारों का नेटवर्क वाईफाई तकनीक है। इसका उद्देश्य है विभिन्न वायरलेस युक्तियों के बीच में संपर्क स्थापित करना, उनकी डिजिटल सामग्री का आदान प्रदान करना और उसका साझा उपयोग सुनिश्चित करना। चौथा क्वेश्चन, शिक्षा के क्षेत्र में इंटरनेट का उपयोग, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। शिक्षा के क्षेत्र में इंटरनेट का क्या लाभ है, क्या उपयोग है, क्या किस तरीके से इंटरनेट का उपयोग किया जा रहा है, ये सब क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है। तो इसका आंसर है, पहला, सबसे पहले इंटरनेट से फ़ायदा शिक्षा में विचारों का आदान प्रदान होता है, शीघ्र होता है। दूसरा, समाचार तुरंत मिल जाता है, जैसे कोई भी वैकेंसी निकली है, हैं, वो तुरंत आउट होती है और तुरंत सब लोगों को पता चल जाता है, तो समाचार तुरंत मिलते हैं। तीसरा, शिक्षा प्राप्त की जा सकती है इससे, इंटरनेट से एजुकेशन। जैसा कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मैं किस गांव का हूँ, किस शहर का हूँ, और आप लोगों तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है, आप पढ़ रहे हैं, ये सब इंटरनेट की देन है। पांचवा, चौथा <clears throat> इधर से लेते हैं, ये तीसरा, पहला था विचारों का आदान प्रदान, दूसरा शिक्षा प्राप्त करना, तीसरा आवेदन करना। कोई भी एग्ज़ाम, एग्जामिनेशन के लिए आवेदन करना, दसवीं बोर्ड, बारहवीं बोर्ड, किसी भी टीचर्स के एग्ज़ाम के लिए है आवेदन करने का काम इंटरनेट के द्वारा होने लगा है और वो बहुत बेनिफिशरी है। पाँच, इसके अंदर चौथा वही समाचार तुरंत मिलना, पांचवा फाइल शेयरिंग करना, इसमें फाइल इधर उधर शेयरिंग भी हो सकती है। छठा, शैक्षिक वीडियो बनाना, एजुकेशन के वीडियो बनाना, जैसा मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, हैं, मैं पढ़ रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ, आपको डिस्प्ले कर रहा हूँ और आप सब लोग इसको अच्छी तरह से देख रहे हैं, समझ रहे हैं और मज़ा आ रहा है। बहुत से क्वेश्चंस इसमें से मिल रहे हैं, सत्तर अस्सी प्रतिशत तक हर पेपर में आ रहे हैं, तो ये मेरे लिए भी बहुत सुखद है और आप लोगों के लिए भी। तो कम समय में अपन इसको पढ़ने जा रहे हैं। जैसे पहला ये पहली जो पहले पेपर से लगाकर ये दसवां पेपर चल रहा है, और इंटरनेट, यदि इंटरनेट नहीं होता तो ये शायद संभव नहीं होता कि मैं आपको इंटरनेट के ज़रिए पढ़ा रहा हूँ। आठ, सातवां, ग्लोबल शिक्षक समूह बनाना और इससे शिक्षा को उन्नत बनाना, ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस करना, सेमिनार करना और भाग लेना। आज जैसा अभी आपने सबने देखा है, कोरोना काल चला है, तो उसमें सारे इकट्ठा होना, भाषण देना, इस तरह का संभव नहीं हो सका है। एजुकेशन सिस्टम सब कुछ एकदम सकते में आ गया है। ऐसे में इंटरनेट के ज़रिए बच्चे, बच्चों ने पढ़ाई की है, तो ये सब इंटरनेट का आप इसमें लिख सकते हैं। बहुत उपयोग है, बहुत से लाभ हैं। अब आता है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसके बाद ईमेल क्या है, है ना। ईमेल, ईमेल का पूरा नाम इलेक्ट्रॉनिक मेल, ईमेल का पूरा नाम है इलेक्ट्रॉनिक मेल। ईमेल भी हमारी एक डाक प्रणाली की तरह ही होती है, जिसमें हम पत्र लिखकर अपने रिश्तेदारों व ऑफिस तक उसको पहुंचाते हैं। ये पत्र इंटरनेट पर नेटवर्क द्वारा एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पर जाता है, है ना। सबके मोबाइल में एंड्रॉयड फ़ोन पर ईमेल का ऑप्शन है, है ना। इसमें अलग-अलग इसकी वो है, जीमेल है, रेडिफ मेल है, इस तरीके से। अब इसका क्या है भाई बेनिफिट कैसे क्या होता है, इसका एक का एक से और एक का अधिक से संपर्क स्थापित इससे हो पाता है। दूसरा, तात्कालिक संपर्क हो पाता था। एक समय में डाक काफ़ी दिनों में जाती थी, आजकल ईमेल के माध्यम से तुरंत ही जिस जिस ऑफिस में अपन हमारी सूचना पहुंचाना चाहते हैं वो जा रही है, वही ईमेल है। और सेंडर, भेजने वाला और प्राप्त करने वाले की वहाँ भौतिक उपस्थिति की आवश्यकता नहीं है। इसमें व्यय भी कम होता है, कम व्यय में जल्दी सूचना लोग प्राप्त कर रहे हैं। तो ईमेल का क्वेश्चन भी बन सकता है। इंटरनेट का उपयोग शिक्षा के क्षेत्र में भी इसका क्वेश्चन आ सकता है। तो छठा ई-कॉमर्स है ना, ये ई का मतलब इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, कॉमर्स का मतलब व्यापार। इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स से अर्थात इंटरनेट के जरिए बिजनेस करना, व्यापार करना, वस्तुओं और सेवाओं को इंटरनेट के जरिए खरीदना व बेचना ही ई-कॉमर्स है। इसके क्या-क्या लाभ हैं, इसके लाभ लिख लीजिएगा। इसमें अनेक विकल्प मिलते हैं, इसमें अनेक विकल्प मिलते हैं, यानी कि बहुत से विकल्प मिल जाते हैं काफ़ी इंटरनेट पे ई कॉमर्स के थ्रू। कम मूल्य में आदमी स्थापित कर सकता है, लागत कम आती है, समय भी कम आता है, समय भी कम लगता है और जल्दी से ये हो सकता है। बहुत सी कंपनी ऐसी चल रही है, अपन जैसे पेन मंगाना चाह रहे हैं, कुछ भी मंगा रहे हैं, वो सब ई कॉमर्स की कंपनियाँ हैं, ई कॉमर्स हो रहा हो, यानी हम जानते नहीं उस कंपनी को, यहाँ से ऑर्डर कर देते हैं, अपने घर बैठे वो चीज़ आ रही है। विश्वव्यापी बाजार उपलब्ध हो रहा है, हैं? और छोटे उत्पाद जो उत्पादक हैं उनको भी बड़े से प्रतिस्पर्धा करने का मौका मिल रहा है ई कॉमर्स के जरिए। सातवां क्वेश्चन ईमेल के घटकों के बारे में आ सकता है। तो आपने मोबाइल का ईमेल खोल लीजिएगा, उसमें आपको पता चल जाएगा एक इनबॉक्स होता है जिसमें जितनी भी अपनी मेल आई हुई होती है वो सब मेल इसमें इनबॉक्स में दिखाई देती है, है ना। इनबॉक्स वो होता है जिसमें हमारी समस्त आई हुई मेलों का संग्रह होता है। दूसरा सेंट मेल या सेंट बॉक्स होता है। सेंट बॉक्स में हम जिसको भी ईमेल भेजते हैं उसमें उसका ब्यौरा होता है कि हमने किसको भेजी, कब भेजी।
तीसरा कंपोज मेल का ऑप्शन होता है। हम एक ईमेल आईडी पर किसी दूसरे को भेजना चाहते हैं तो हमें एक मेल कंपोज करनी पड़ेगी, तो वो कंपोज मेल का ऑप्शन होता है। एक ड्राफ्ट होता है जिसमें हम किसी भी मेल को भेजने से पहले हम सुरक्षित रख सकते हैं, है ना, वो ड्राफ्ट होता है। आठवां क्वेश्चन, साइबर क्राइम क्या है? नाम से स्पष्ट है, क्राइम है ना, अपराध है। किसी भी तरह की विषय वस्तु की चोरी करना, डेटा में हेराफेरी करना, डेटा को मिटाना, अगर इंटरनेट के माध्यम से ऐसा हो रहा है तो ये साइबर क्राइम की श्रेणी में आता है। किसी भी व्यक्ति की डाटा को डेटा को चोरी करना, हेराफेरी करना, है ना, विषय वस्तु मिटाना, है, ये सब इंटरनेट के माध्यम से यदि होता है तो वो साइबर क्राइम के अंतर्गत आता है। जैसे किसी बैंक खाते से किसी जानकारी लेकर के पैसा चुराना इंटरनेट के माध्यम से, है ना। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मल्टीमीडिया क्या है? नाम से स्पष्ट है, मल्टी यानी बहुत सारे, अनेक, मीडिया सूचना को प्रेषित करने वाला का माध्यम मीडिया, अर्थात एक से अधिक माध्यमों को समन्वित कर सूचना को आकर्षक एवं सुनियोजित तरीके से प्रस्तुत करना ही मल्टीमीडिया है। इसमें पहला विभिन्न माध्यमों का उपयोग किया जाता है, दूसरा डिजिटल तकनीक का उपयोग किया जाता है, तीसरा यूजर से इंटरेक्शन समन्वय स्थापित किया जाता है। यदि बायोलॉजी के छात्र को हृदय की संरचना, शिक्षा में उपयोग है ना, मल्टीमीडिया का अर्थ क्या है और शिक्षा में उपयोग। यदि किसी बालक को हृदय की संरचना देखनी है, आंतरिक संरचना देखनी है, तो मल्टीमीडिया के माध्यम से वो बालक अच्छी तरीके से देख सकता है और ये तकनीकी बहुत प्रभावी है। और भी है, जैसे बालक फूल कैसे खिलता है उसको प्रक्रिया को देखना चाहता है, तो यदि वो बाहर जाके देखेगा तो उसे टाइम लगेगा और वो मल्टीमीडिया के माध्यम से उसको देख सकता है कैसे कली और कली के बाद फूल खिला। नवा दसवां क्वेश्चन, इंटरनेट क्या है? महत्वपूर्ण, इसके बारे में अपन ने पहले थोड़ा बहुत पढ़ चुके हैं, लेकिन इंटरनेट क्या है इसकी परिभाषा देख लीजिएगा। इंटरनेट एक विश्वव्यापी कंप्यूटर नेटवर्क पर संग्रहित सूचना वितरित करने एवं विभिन्न कंप्यूटर यूजर्स के मध्य सहयोग करने व संपर्क का माध्यम है, जिससे सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, इंटरनेट होता है, इंटरनेट कहलाता है। तो ये मित्रों अपनी यूनिट यहीं समाप्त होती है। इसको बहुत शॉर्ट तरीके से मैंने आपको समझाया है और आप इनको अच्छी तरीके से समझ के जाना और आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।